हलो फ्रेंड्स आज में आपको इस वीडियो में बॉलीवूर के एक्टर सारुक खान की अपकमिंग फिल्म पठान के OTT रिलीज के बारे में बताने वाली हूँ तो फ्रेंड्स सारुक खान और दीपी का पादुकोड की फिल्म पठान का फैंस बेसब्री से इंतिसार कर रहे हैं वहीं हम आपको बताते चले तो चार साल बात के इंखान बड़े परते पर वापसिक कर रहे हैं एक्सन थ्रिलर से भरपूल फिल्म पठान 25 जनवरी 2030 को सिनमा घरों में रिलीज होगी रिलीज से पहले ही पठान विवादों में खेर गई हैं पठान के गाने बेसरम रंग को लेकर जम कर विवाद हो रहा है इस गाने में दीपी का पादुकोड की भगवा बिकनी को लेकर काफी विवाद हुआ है राजनेताओं से लेकर अभिनेता तक कई संगठों ने इस गाने का विरोध किया है अब पठान का दूसरा गाना जूमे जो पठान भी रिलीज हो चुका है सारुक खान के इस फिल्म का फैंस पे सबरे से इंतसार कर रहे है इस बीच फिल्म के OTT प्लेटफार्म पर रिलीज को लेकर बड़ा अपडेट सामने आ रहा है वही हम आपको बताते चले तो फिल्म पठान के OTT रिलीज को लेकर फिलहाल मेकर्स की ओर से कोई जानकारे सामने नहीं आई है माना जा रहा है कि फिल्म को मार्च के आप्रेल की सुरुगात में OTT पर रिलीज किया जाएगा फिल्म के डिजिटल स्ट्रीमिंग राइट्स को लेकर खबर है कि इसे ग्लोबल OTT प्लेटफॉर्म एमेजोन प्राइम पर रिलीज के लिए 200 करोड रुपे में रीजर हो किया गया है वही हम आपको बता दे तो फिल्म पठान का टीजर रिलीज होने के बाद से फैंस अब इसके रिलीज होने का इंतजार कर रहे है इस फिल्म में सारुक खान और दीपिका पदगोर के अलावा जौन इब्राहिम भी एहम प्रोल प्लेग कर रहे है पठान को हिंदी के अलावा तेल्गू और तमिल में रिलीज किया जाएगा फिल्म के निर्देशक आनंद है इस फिल्म को आदिते चोपला ने प्रोडियूस किया है वह हम आपको बता दे तो सारुक खान के फैंस पठान की रिलीज का बिसबरी से इंतजार कर रहे है उससे कहीं ज़्यादा किंग खान को अपनी इस फिल्म से उम्मीदे है सारुक खान को आखरी बार फिल्म जीरो में देखा गया था आप पठान हीट होगी या फ्रॉप इसके बाद ही पता चलेगा कि किंग खान का जादू फैंस पर आपी भी चलता है या उनका बात्साहत का दोर खत्म हो चला है तो फ्रेंड्स कमेंट बाक्स में कमेंट करके बताएए कि सारुक खान की फिल्म पठान को देखने के लिए आप कितना साधा एकसाइटेड है और इसी तरह के वीडियो को देखने के लिए मेरे चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें मिलते हैं नेक्ष्ट वीडियो में बाइबाई